जय जय शनिदेव। मकर राशि के दोस्तों, स्वागत है आप लोगों का आपके ही दैनिक राशिफल में। मैं हूं आचार्य के तिवारी। दोस्तों, आपका राशिफल लेकर हाजिर हैं। बात करते हैं रविवार 8 दिसंबर का दिन आपके लिए कैसा जाएगा। तो आइए राशिफल से पहले पंचांग के बारे में जानते हैं। रविवार 8 दिसंबर 2024, मार्गशीर्ष शुक्ल पक्ष की सप्तमी तिथि, विक्रमी संवत 2081। आज का सूर्योदय सात बज के दो मिनट पर होगा, तो यहाँ आज का सूर्यास्त पाँच बज के चौबीस मिनट पर होगा। आज के दिन चंद्रमा पूरे दिन कुंभ राशि में गोचर करेंगे। आज जिन बच्चों का जन्म होगा उनकी राशि कुंभ होगी। बात करते हैं आज के मुहूर्तों की। ब्रह्म मुहूर्त रहेगा पाँच बज के तेरह मिनट से सुबह छः बज के सात मिनट तक। अभिजीत मुहूर्त रहेगा ग्यारह बज के बावन मिनट से बारह बज के चौंतीस मिनट तक। विजय मुहूर्त रहेगा एक बज के संतावन मिनट से दो बज के अड़तीस मिनट तक। आज अमृत काल का समय रहेगा नौ बज के पाँच मिनट सुबह से दस बज के अड़तीस मिनट सुबह तक। तो ये थे आज के शुभ मुहूर्त। इसके अलावा आज कोई भी शुभ मुहूर्त नहीं बन रहा है। आज का राहु काल का समय रहेगा चार बज के सात मिनट शाम से लेकर शाम पाँच बज के चौबीस मिनट तक। राहु काल के समय किसी भी शुभ और अच्छे कार्यों की शुरुआत ना करें। अब आइए जानते हैं आपके राशिफल के बारे में। मकर राशि के दोस्तों, आज का दिन आपके लिए काफ़ी व्यस्तता भरा रहेगा और कुछ भाग दौड़ भी आपको ज़्यादा ही करनी पड़ सकती है। परिवार के छोटे सदस्य आज आपके आपकी वजह से काफ़ी खुश नजर आएंगे और उनके साथ आपके संबंध बहुत अच्छे रहेंगे। पिता को इस दौरान कोई अच्छा लाभ मिल सकता है। परिवार में थोड़ी नाराजगी के बावजूद आपको अपने परिवार के सदस्यों का सहयोग मिलता रहेगा। आज आपका मन रचनात्मक पक्ष पर अधिक देखने को मिलेगा। शायद एक रचना भी शुरू कर सकते हैं। कानून के क्षेत्र से जुड़े छात्रों को अपने समय का सदुपयोग करना चाहिए। दोस्त आज आपसे कोई बड़ा झूठ बोल सकते हैं, उन पर शक करने की बजाय उस झूठ की पुष्टि करने का प्रयास करें। नियंत्रण में रहने के निर्देशों के साथ उन्हें एक मौका देना आपके लिए बनता है। मकर राशि के दोस्तों, आज आप अपने नए काम में किसी करीबी जानकार की मदद ले सकते हैं। निश्चित तौर पर आपको उनकी मदद फायदेमंद रहने वाली है। कोई रुका हुआ काम इस दौरान आपका पूरा हो सकता है। साथ ही शासन में सफलता मिलेगी, यानी जो भी आपके शासकीय कार्य हैं उन कार्यों में आज आपको सफलता मिलेगी। लंबे समय से चली आ रही कोई बहुत बड़ी समस्या आज दूर होती नजर आएगी। अच्छी योजना और सोच का प्रयोग आपके लिए बड़ा बदलाव ला सकती है। कोई खास काम पूरा होने के योग बन रहे हैं। आपको अपनी नौकरी या दिनचर्या में कुछ बदलाव करने का विचार करना चाहिए। खरीदारी भी आज आपके लिए काफ़ी फायदेमंद साबित हो सकती है। मकर राशि के दोस्तों, आज का दिन आपके लिए शुभ रहेगा। आपकी आमदनी में वृद्धि होगी क्योंकि आज भी चंद्रमा आपके धन भाव में ही गोचर कर रहे हैं, जिससे आपको कोई अच्छी चीज़ खरीदने का मौका मिलेगा। स्वास्थ्य थोड़ा कमजोर रहेगा और इस वजह से एक से बढ़कर एक चीज़ें आपका ध्यान आकर्षित करेंगी, जिससे आप किसी एक निष्कर्ष पर पहुंचने में थोड़ा सा असमर्थ महसूस करेंगे। आज आप अपने कामों को पूरा करने के लिए हर तरीका अपना सकते हैं। व्यस्तता के बावजूद दिन अच्छा बीतेगा। धन के मामले में भी लाभ हो सकता है। आपको नई नौकरी भी मिल सकती है। अधिकांश लोग आपके लिए सकारात्मक हो सकते हैं। परिवार में कम उम्र के लोगों से मदद मिलने की संभावना भी बन रही है।
मकर राशि के दोस्तों, यदि आप अपना करियर बदलने के बारे में सोच विचार कर रहे हैं तो सुनिश्चित करें कि आप इसके लिए पूरी तरह से तैयार हैं या नहीं हैं, क्योंकि आपका करियर आपके डिसीजन पर निर्भर करता है। इस राशि के जो लोग अपने व्यवसाय के क्षेत्र में परिवर्तन करना चाहते हैं उन्हें निर्णय लेने से पहले अपने बड़ों की राय अवश्य ले लेनी चाहिए। आज प्रभावशाली लोगों का सहयोग आपके उत्साह को और भी ज़्यादा बढ़ा देगा। रिश्तेदारों के साथ आप, आपको अपने संबंधों को नया करने का दिन है। दिनचर्या अच्छी रहेगी, कोई रुका हुआ काम पूरा हो सकता है। साथ ही किसी प्रियजन से आज मेल मुलाकात होने की संभावना भी बन रही है। आज का दिन आपको खुशियां देगा और आपको अपने बढ़ते हुए खर्चों से मुक्ति मिलेगी। इससे आपकी आय में वृद्धि देखने को मिलेगी, जिससे आप काफ़ी प्रसन्न रहेंगे। दाम्पत्य जीवन में भी खुशी के पलों का उपहार मिलेगा और जीवन में माता-पिता का सहयोग मिलेगा, जिससे व्यापार में और तेजी आएगी। आज आप प्रयास करें तो आपको अच्छी सफलता भी मिल सकती है। आज आप लगभग किसी को भी अपनी बातों से सहमत करा सकते हैं। घर में कुछ मामले अचानक आपके सामने आ सकते हैं। कुछ समय अकेले बिताएं, यह आपके लिए और भी ज़्यादा अच्छा रहेगा। आज आपको परिवार का भी सहयोग मिलेगा। जीवन साथी की भावनाओं का सम्मान करें। विरोधियों की आज पराजय होगी। सामाजिक जिम्मेदारी बढ़ सकती है और मित्रों और अधिकारियों का आपको सहयोग मिलेगा। तो मकर राशि के दोस्तों, ये था आज आपका राशिफल। कल फिर से एक नए राशिफल के साथ हम आपके साथ होंगे। जय शनिदेव।